विधानसभा सीट जहां से सुरेश राठौर विधायक हैं, अहम मुद्दे कौन से होंगे ज्वालापुर के, और ऐसे में इस बार ज्वालापुर में किसकी ज्वाला जलेगी?
राठौर जी ने विकास तो किया है, लेकिन वो सिर्फ भाजपा के कार्यकर्ताओं का विकास किया।
ज्वालापुर विधानसभा में कांग्रेस पार्टी मजबूत है।
क्या वाकई इस सीट पर आम आदमी पार्टी कोई चमत्कार कर पाएगी
जमीनी स्तर पे दिखा दें कि हमने काम करके दिखाया है तो मैं मान जाऊंगा।
या फिर बीजेपी एक बार फिर से इतिहास दोहराएगी?
ऐसे ही बस बड़ाई करते हैं ये, अपने अपने मुद्दे गिनवाते हैं, मुद्दे कुछ नहीं है वहाँ पे, काम कुछ नहीं हुआ।
गणेश जोशी ने कहा कौन सी समाज सेवा की है कर्नल साहब ने, जरा हमें भी बताओ। नमस्कार, आप देख रहे हैं किस्सा कुर्सी का, मैं हूं आपके साथ tilak chawla. देवभूमि के दंगल में लगातार तमाम विधानसभाओं का सर्वे करते हुए हम ग्राउंड जीरो पर आज आ पहुंचे हैं ज्वालापुर। ज्वालापुर वो विधानसभा सीट जहां से सुरेश राठौर विधायक हैं, और ऐसे में इस बार ज्वालापुर में किसकी ज्वाला जलेगी, आज अहम मुद्दे कौन से होंगे ज्वालापुर के, और क्या वाकई इस सीट पर आम आदमी पार्टी कोई चमत्कार कर पाएगी या फिर बीजेपी एक बार फिर से इतिहास दोहराएगी या कांग्रेस का हाथ होगा मजबूत? आज तमाम सवाल होंगे और ज्वालापुर के मुद्दे उठाएंगे ग्राउंड जीरो से। हमारे साथ जुड़ेंगे तमाम मेहमान, और सबसे पहले आप सभी का स्वागत है, तालियों के साथ आपका स्वागत करना चाहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, आप किस्सा कुर्सी का हिस्सा बनने के लिए आए हैं। सबसे पहले आपको आज के मेहमानों से भी हम परिचय करवा देते हैं। आज हमारे साथ चंदन सिंह चौहान जुड़ेंगे जो कि बीजेपी का पक्ष रखेंगे। चंदन जी के लिए जोरदार तालियां, बहुत बहुत स्वागत है चंदन जी आपका। कांग्रेस की तरफ से नत्थू सिंह इस कार्यक्रम का हिस्सा होंगे। नत्थू जी आपका भी बहुत बहुत स्वागत है किस्सा कुर्सी में। News World India की ये मुहिम ग्राउंड जीरो पर जा रहे हैं हम। और प्रवीण सूर्या आम आदमी पार्टी से, पार्टी के चेहरे भी हैं यहां से, आपका भी प्रवीण जी बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले मसला ज्वालापुर का है तो विधायक ज्वालापुर से हैं सुरेश राठौर, उनके प्रतिनिधि हमारे साथ मौजूद हैं। तो साहब ये बताइए कि इस बार ज्वालापुर में किसकी ज्वाला जलेगी?
ज्वालापुर में तो जलेगी, Uttarakhand में पूरे में, जहां पूरे देश में लहर भाजपा की है, तो हम तो ज्वालापुर दोबारा से बहुत अच्छे पूर्ण बहुमत, बहुत अच्छे बहुमत से ये सीट जीतेंगे और पूर्ण बहुमत से सरकार बनाएंगे।
कौन जीतेगा?
सुरेश राठौर जी अपने विधायक, पक्का सौ प्रतिशत।
पक्का? क्यों जीतेंगे?
क्यों? उनके कार्य, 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 उनके कार्यशैली इतनी अच्छी है, आप पूरे क्षेत्र में आप देख लो, कोई बात नहीं, उसका, उसका तो सबने देख रहे हो। तो
घोषणा की बात नहीं कर रहा, घोषणा तो घोषणा वीर तो हर कोई है यहाँ पर, लेकिन करवाया क्या विधायक जी ने, ये अपने आप में सवाल है। तो नत्थू जी आप एक बात बताइए, कांग्रेस का हाथ होगा मजबूत? ये तो कह रहे हैं कि ज्वालापुर में ज्वाला जलेगी और ज्वाला जलेगी तो बीजेपी की।
निश्चित तौर पर ज्वालापुर विधानसभा में कांग्रेस पार्टी मजबूत है और विधायक कांग्रेस पार्टी का ही बनने जा रहा है, इसमें कोई संदेश भी नहीं है और कोई शुबा भी नहीं है। निश्चित तौर पर जो मेरे साथी ने भी बात कही यहाँ पर, चूंकि जो रास्तों की बात कही, मैं ज़्यादा दूर की बात नहीं कर रहा हूँ, अतमलपुर बोंगले की बात कर रहा हूँ। जो यहाँ मेन गेट से लगा हुआ रास्ता है जो बाहर रोहाड़ की निकल रहा है, अगर आप जाओगे तो उस रास्ते को खुद देख लोगे कि वो कितनी चिकनी और मजबूत सड़क है, वहाँ पर किस तरह का निर्माण हुआ है। तो ये हालात केवल यहाँ की नहीं है, यही हालात रोहाड़ की, की भी है। जो पाइपलाइन डली जगह जगह, वहाँ पर बार बार गड्ढे खोदे जा रहे हैं, लोगों को चलने में भी दिक्कतें हैं, ट्रैक्टर को निकालने में।
आप क्या करेंगे? आपके पास क्या विजन है? आपने क्या किया कांग्रेस ने ज्वालापुर में, क्या किया?
चूंकि कांग्रेस पार्टी सत्ता में उससे पहले जो कांग्रेस भारतीय जनता पार्टी रही है, चूंकि दो योजनाएं पूरी हो चुकी हैं भारतीय जनता पार्टी को, और जहां पर कांग्रेस पार्टी का सवाल है, चूंकि बहुत लंबे समय तक कांग्रेस पार्टी सत्ता में ज्वालापुर में नहीं रही, और निश्चित तौर पर हम लोग अपने लोगों के बीच में जा रहे हैं, जन जो हमारे जो इस विधानसभा के जो लोग हैं उनके बीच में हम लोग जा रहे हैं कांग्रेस की नीतियों को लेकर।
कांग्रेस की नीतियों को लेकर जा रहे हैं, लेकिन कांग्रेस का हाथ कितना मजबूत, ये अपने आप में सवाल है। लेकिन सूर्य साहब आप बताइए, कह रहे हैं विधायक जी ने बहुत काम किया है, विधायक जी ने विकास की गंगा बहा दी, और आप कह रहे हैं कि विकास हुआ नहीं, क्या बात है? ज्वालापुर में आप कह रहे हैं कि इस बार हमारी ज्वाला जलेगी, कैसे?
देखिए, विधायक जी ने जितना काम करा ना, उस क्षेत्र की जनता चीख चीख के बता रही है कितना काम कर रखा है। सड़कों का ये हाल है कि गड्ढे सड़क में, सड़क में गड्ढे, ये नहीं पता चल रहा।
वो तो कह रहे हैं पता नहीं कितनी योजनाएं, कितनी सड़कें बनाई है हमने।
जी वो कहने से तो कुछ भी कह सकते हैं, ये तो उनका तर्क है ना, वो कुछ भी रख सकते हैं। भैया हमारे विधायक ने बहुत काम करा, क्षेत्र में जाके देखो ना काम कितना हो रखा है। एक भी जीरो परसेंट लेवल काम है, खाली कागजों में अगर कार्रवाई करी होगी बात अलग है, लेकिन अगर जमीनी स्तर पे दिखा दें कि हमने काम करके दिखाया है तो मैं मान जाऊंगा।
काम
सुनो सुनो, अरे सभी सबको संतुष्ट करेंगे, बिल्कुल चिंता मत करो, सबको संतुष्ट करेंगे एक एक आदमी को। अभी इसका बोंगले वाली सड़क के बारे में कह रहे थे, साढ़े पाँच करोड़ का इसका टेंडर प्रक्रिया में लग गया, शासन आदेश हुआ ये वाली सड़क का। बोंगले में अभी साढ़े तीन करोड़ की टंकी का हुआ, रोहालकी में जो टंकी बनी हुई है, अरे कोई भाई कोई मकान बनाएगा एक दिन में तो मकान नहीं बना के खड़ा कर
साढ़े चार साल बन जाते हैं, साढ़े चार साल लग जाते हैं मकान बनाने।
टंकी, टंकी का काम शुरू हुआ हुआ अभी वो पूर्ण होने वाला है, उसमें कहीं कहीं लीकेज भी हो रही, ऐसा नहीं है लीकेज नहीं हो रही।
अच्छा, ये कह रहे हैं जनता से पूछ लीजिए, क्योंकि देखिए सवाल सत्ता से ही पूछे जाते हैं, जो सत्ता में होता है सवाल उससे पूछे जाते हैं। और वो और राष्ट्रवाद, राष्ट्र राष्ट्रवाद, राष्ट्रहित, हिंदू मुसलमान, पाकिस्तान, कंगना, छज्जा, ये सब पर चर्चा तो हर कोई करता है, है कि नहीं? अब मैं एक चर्चा उठा रहा हूं, पंचपुरी गांव है आपके यहाँ कोई? पंचपुरी गांव है, पंचपुरी गांव है आपके यहाँ? पंचपुरी गांव है।
वहां मुख्य राजमार्ग है और पच्चीस हजार वोटर हैं। हमें तो रास्ते में लोगों ने बताया कि वहां की सड़क की हालत बहुत खस्ता हाल है। क्या झूठ बोला लोगों ने?
देखो एक बात बताऊं मैं आपको, एक साथ सारी सारी सड़कें अरबों रुपए की तो बन नहीं सकती। अपनी विधानसभा सत्तर किलोमीटर लंबी विधानसभा है, सत्तर किलोमीटर में ये पंचपुरी में पांच गांव है जी।
ये सबसे बड़ा गांव है और पंचपुरी की हालत खराब है।
खुद नहीं नहीं नहीं, कौन कह रहा है खराब है भाई साहब, आप ऐसा नहीं कह सकते खराब।
पंचपुरी की हालत खराब है कि नहीं?
है, है सर। सर मैं पंचपुरी की बात नहीं करता, मेरा नाम प्रवीण चौधरी है, भाई साहब तो अच्छे से जानते हैं। मेरा, मैं अपने दादूपुर की बात करता हूँ खाली। दादूपुर अपने धोबी घाट से लेके और दादूपुर स्कूल सलेमपुर में एक रास्ता जा रहा है, उसकी हालत अभी चल के देख लो, वो गड्ढे भी नहीं रहे, सड़क भी नहीं रही, खत्म हो गया सब कुछ,
यानी ना गड्ढे है ना सड़क है, सड़क ही गायब हो गई, पूरी की पूरी सड़क गायब हो गई।
पूरी की पूरी सड़क गायब हो गई।
गढ़ी संगीपुर जाके देख लो, गढ़ी संगीपुर देख लो, मुगरपुर देख लो, रणसुरा देख लो, मुगर मुगरपुर गांव देख लो, गढ़ी संगीपुर देख लो, रणसुरा देख लो, नस्तरपुर देख लो, पीतपुर देख लो, सब जितना भी गांव है क्षेत्र में राठौड़ जी को उन लोगों ने वोट भी दिए हैं, बहुमत से जिता भी है।
कागजों में बन चुकी सर वो।
मोमडन गांव है, आप सर्वे चेक करके देख लो, वहां पर भी उन लोगों ने जिताया है राठौड़ जी को, वहां पर भी एक रुपए की सड़क नहीं बनी।
यानी कुल मिलाकर यह है कि सड़क यहां पर सबसे बड़ा मुद्दा है जो हम समझना चाह रहे थे। ज्वालापुर का सबसे बड़ा मुद्दा सड़क का मुद्दा है। अपना नाम बताइएगा और जल्दी से खड़े होकर सवाल पूछिए।
मेरा नाम देवेंद्र कुमार है। दाद, ये लोग घर बैठ के करते हैं। कल ही दादूपुर के अंदर साईधाम कॉलोनी में छप्पन लाख का उद्घाटन और काम स्टार्ट हो गया। और दादूपुर के अंदर ही एक जो नई जामा मस्जिद है उसके पास वाली सड़क बनी है। और एक सड़क बालकुंड से लेकर दादूपुर की दादा पीर तक पिचासी लाख की सड़क बनी है। ये लोग घर में बैठते हैं दादूपुर के अंदर, अगर घूमते तो इन्हें विकास पता लगता, खाली हवा में यहाँ माइक के सामने।
अच्छा, हवा में तीर मारे सूरज साहब, सुना आपने? वो तो पूरी लिस्ट बता रहे हैं।
<laughs> भाई साहब ये जो कह रहे हैं ना, ये इनके जुमले चल रहे हैं, आपको पता ही है जुमले करने में माहिर हैं। इनके मुख्यमंत्री जो अभी युवा मुख्यमंत्री कह रहे हैं कि भैया उन्होंने कहा कि बड़ी बड़ी घोषणा हम करते हैं। अच्छा दूसरी बात यह है कि हमेशा जब चुनाव आते हैं, चुनाव के तीन चार महीने पहले ये घोषणाएं करते हैं, फिर सड़क बनाते हैं। मुझे बताइए जो साढ़े चार साल में सड़क नहीं बनी वो तीन
लेकिन चौहान साहब तो ये कह रहे थे कि आप दो महीने पहले आए, आप लोगों को क्या पता हमने कितना विकास किया।
चौहान साहब को क्या पता कि प्रवीण सूर्या है कौन, क्षेत्र में कब से काम कर रहा है, पिछले नौ साल से क्षेत्र में काम कर रहा है प्रवीण सूर्या। अब इनके संज्ञान में अगर अभी आएगा तो उसको मेरा दोष नहीं है तो इनका दोष है।
मेरा, मेरा इसमें एक कहना, ये यहाँ की बात नहीं है जो दादूपुर की बात, चूंकि मेन रास्ता यहाँ से शुरू होता है कुतुबपुर से, कुतुबपुर से शुरू होकर आपका रास्ता क्या नाम जो गढ़ में है, मीरपुर है, पूरनपुर है, टोटल रास्ता खराब है। और आप इधर से निकल जाओ अलीपुर, अलीपुर का मेन रास्ता यहीं से ले लो बहादराबाद से, जो क्या नाम जो चूंकि दूसरे विधायक का एरिया, लेकिन अलीपुर का एरिया यहाँ से लेकर अलीपुर तक का पूरा रास्ता खराब। आप उधर मेरे साथी ने भी बात करी गढ़ी संगीपुर की, सहदेवपुर से लेकर गढ़ी संगीपुर अलावलपुर जो सुभाषगढ़ को पूरा एरिया जोड़ रहा, टोटल रास्ता खराब। आप डालू वाले रास्ते को धनौरी से ले लो, डालू वाला रास्ता प्रस्ताव तो साढ़े चार साल भी।
इतना रास्ता खराब कर दिया कि कांग्रेस को विधानसभा नहीं पहुंचने दे रहे हैं।
है कि नहीं नत्थू जी?
नहीं, कांग्रेस विधानसभा तो पहुंचेगी निश्चित तौर पर। कांग्रेस पार्टी इतने ज्वालापुर पर दावेदार कांग्रेस के हैं, इतने तो भारतीय जनता पार्टी में दूसरा चेहरा नहीं नजर आ रहा। एक ने पोस्टर माननीय मुख्यमंत्री जी आए थे, दूसरे ने पोस्टर लगाए थे, वहां पर भी इतना बड़ा विवाद हुआ, चेहरा।
विवाद हो गया।
देखिए, देखिए मैं कह रहा, सोए हुए को, को जगाया जा सकता है, जागते हुए को कैसे जगा था हम? ये जागते हुए भी सपने देख रहे हैं, बताओ क्या। भाई साहब सरकार तो आएगी भाजपा की, पुष्कर सिंह धामी की सरकार आएगी, लेकिन ये जो सड़कों के बारे में कह रहे, एक भी सड़क ऐसी नहीं है जो बन, कुछ तो बन चुकी। सुभाषगढ़ का जिक्र किया, ज्वालापुर, एक मिनट भाई साहब, एक मिनट, सुभाष, सुभाषगढ़ से, सुभाषगढ़ का जिक्र किया है इन्होंने, ज्वालापुर से सुभाषगढ़ तक अगर पानी का गिलास भी लेकर बैठ जाओ भाई, वो किसने क्या कार्य है? भाजपा सरकार ने किया, माननीय निशंक जी ने क्या प्रस्तावित। और ये जो सड़कें जो सहदेवपुर तक देख लो आप, रोहालकी से सहदेवपुर, सहदेवपुर से दिनारपुर, सहदेवपुर से दिनारपुर का मार्ग।
अच्छा, ये, ये, ये बड़ी, ये बड़ी दिलचस्प बात है, ये बड़ी दिलचस्प बात है कि, कि मुद्दा, मुद्दा विकास के आधार पर चुनाव हो रहा है और चुनाव में विकास मुद्दा हो, ये हमारी भी प्राथमिकता है। आप खड़े होइए, आपका नाम क्या है, नाम बताइए और सवाल।
विनोद मेघवाल नाम है मेरा। और हद्दीपुर से जब आप जाते हो मसाई, इब्राहिमपुर को निकलते, वहाँ पर जब मैं अभी गया दस दिन पहले ही, एक महिला बाइक से गिर गई। क्यों? वो रास्ता खराब है। तो बीजेपी सरकार वादे करती है, जुमला देती है, इस पर विश्वास नहीं, हम इसलिए इसको सपोर्ट नहीं करेंगे।
अच्छा, तो आपने कहा जुमला, जुमला, लेकिन, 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 लेकिन अब की बार साठ पार का नारा चौहान साहब आपने दिया, कुछ ज्यादा नहीं हो गया?
हद्दीपुर की बात बताना चाह रहा भाई साहब ने हद्दीपुर का जिक्र किया। सुनो भाई एक मिनट जरा, मैं कह रहा कलियर से लेकर बुग्गा वाले तक का जिक्र नहीं करेंगे ये। वो सड़कें ऐसी बना दी कलियर, अभी अभी आप देख, देखने जाओ।
विधायक जी ने बनाई है, विधायक निधि से बनाई,
हाँ, और किसने? अरे सरकार ने बनाई।
अभी ये कह रहे हैं कि बुग्गा वाले तो सड़क बना दी, अभी मुख्यमंत्री आए हैं तब तो टुक्की भर रहे थे, ये सड़क को बना रहे थे। मुख्यमंत्री के आने से पहले पंद्रह दिन हुए अभी आए हुए, ग्यारह तारीख को तो मुख्यमंत्री आए इनके, तब तो टुक्की भर रहे थे, सड़क बना रहे थे, और कह रहे कि सड़क ऐसे बना दी मलाई की तरह चले जाओ। अरे झूठ बोलते हैं बीजेपी वाले हैं, जुमले करते हैं खाली।
लेकिन ये तो कह रहे हैं अब की बार साठ पार, अब की बार अब की बार साठ पार का नारा।
अरे इनके सारे नेता साठ के ऊपर जा रहे हैं, साठ पार का नारे दे रहे हैं ये।
अच्छा, तो साठ पार के ऊपर जा रहे हैं। ओके ओके, आ, एक एक करके प्लीज, एक एक करके, एक एक करके आप खड़े होइए, खड़े होइए, नाम बताइए।
अमित कुमार सिंघानिया। राठौर जी ने विकास तो किया है, लेकिन वो सिर्फ भाजपा के कार्यकर्ताओं का विकास किया, उनके घर के सामने सड़क बनाई, बाकी जो और, और लोग हैं उनके सामने, उनके घर के सामने कोई विकास नहीं किया। आज उत्तर, आज ज्वालापुर, आज ज्वालापुर विधानसभा में, ज्वालापुर विधानसभा मैंने पूरी देखी है। ज्वालापुर विधानसभा मैंने एक एक गांव देखा है। आप जो, आप जो हो, आप जो दौड़ बसी, आप दौड़ बसी जाइए, दौड़ बसी, दौड़ बसी का हाल देखिए। आप बंजारे वाले जाइए, आप शहीद वाला करंट जाइए।
ठीक ठीक ठीक, ओके। आप ही का मुद्दा, आप ही का मुद्दा, आप ही का मुद्दा। मैं एक एक करके, एक एक कर, एक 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 करके, एक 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 करके, एक।
मैं भी उसी गांव से हूं जिस जहां से ये भाई साहब हैं, और इनके शिव मंदिर से लेकर इनके घर तक वही रोड विधायक जी ने उसे अपनी निधि से बनवाया, जिस पर ये रोज चल के जाते भी हैं आते भी हैं। और ये झूठ बोल।
ये अच्छा, ये आम आदमी पार्टी से हैं। ये ये कह रहे हैं आम आदमी पार्टी से इसलिए झूठ बोल रहे हैं। कह रहे हैं आम आदमी पार्टी से इसलिए झूठ बोल रहे हैं।
कमियों को केवल दबाने वाली बात है, जो दूसरे ऐसे साथियों को लाना, नहीं तो कौन सा रास्ता हजारा करंट वाला ले लो आप, क्या नाम आसफ नगर वाला रास्ता ले लो आप, डालू वाला रास्ता ले लो आप, इस विधानसभा का कोई सा किनारा ले लो, उस विधानसभा जहां मेन रास्ते, एक मेन रास्ता करके क्या सारे गांव के, क्या सारी विधानसभा के रास्ते कंप्लीट हो गए हैं? आप कोटा मुरादनगर का पूरा मान्य हरीश रावत जी के टाइम में जो सोहलपुर को जोड़ता उसका प्रस्ताव भी पारित था, लेकिन उस प्रस्ताव को उस कांग्रेस पार्टी के रुके काम को।
अच्छा, तो ये हरीश रावत ने इतना विकास किया, हरीश हरीश रावत ने इतना विकास किया, तो फिर हरीश रावत चेहरा क्यों नहीं है आपका? हरीश रावत ने अगर इतना विकास किया, हरीश रावत चेहरा क्यों नहीं है आपका?
हरिराज चेहरा ही है, क्योंकि वो हमारे क्या नाम जो उसके चेयरमैन है, क्या नाम जो उसके कमेटी के, तो चेहरा तो निश्चित तौर पर कांग्रेस पार्टी का।
आप कांग्रेस पार्टी से बुलवा दीजिए, कांग्रेस हरीश रावत मुख्यमंत्री हो।
सब सब चीज होगी, आप चिंता ना करें, सब चीज होगी, हमारा चेहरा भी रहेगा होगा, विधायक भी ज्यादा जीतने का काम करेंगे, कांग्रेस पार्टी करेगी, कांग्रेस पार्टी करेगी,
पूछ लूं पब्लिक से, पूछ लूं पब्लिक से, पूछ लूं पब्लिक से पूछ लूं, पब्लिक से पूछ लेते हैं। हरीश रावत ये कह रहे हैं मुख्यमंत्री बनेंगे, बनेंगे हरीश रावत मुख्यमंत्री? हरीश रावत, हरीश रावत, हरीश रावत मुख्यमंत्री बनेंगे? कह रहे नहीं बनेंगे, हरीश रावत मुख्यमंत्री नहीं बनेंगे।
निश्चित बनेगी, निश्चित बनेगी। जो हमारा परिवर्तन है, जो लोगों का एक प्यार मिला, जो यहाँ पर परिवर्तन के माध्यम से पूरे Uttarakhand के अंदर जो लोगों का जन समर्थन कांग्रेस पार्टी को मिल रहा है, निश्चित तौर पर 2022 में कांग्रेस पार्टी की सरकार आ रही है।
आपने कहा कि कर्नल साहब होंगे मुख्यमंत्री का चेहरा। हमने हाल ही में गणेश जोशी का एक इंटरव्यू किया था। गणेश जोशी ने कहा कौन सी समाज सेवा की है कर्नल साहब ने, जरा हमें भी बताओ।
देशभक्ति तो सबसे बड़ी समाज सेवा होती है। देश के लिए अगर गोली खाई है तो उससे बड़ी सेवा क्या दिखाएंगे वो? आप बताइए, गणेश जोशी ने कौन सी समाज सेवा कर दी जो दिखाने लायक है, मुझे बताइए आप। और दूसरी बात यह है, मैं आपको बताना चाहता हूँ, आपके संज्ञान से पूरे इस प्रदेश की जनता को कहना चाहता हूँ कि ना कांग्रेस के पास मुद्दे हैं ना बीजेपी के पास मुद्दे हैं। अगर आप इनका 2017 का बीजेपी का घोषणा पत्र उठा के देखोगे, इन्होंने कहा था कि हम भ्रष्टाचार पे चोट करने के लिए खंडूरी लोकपाल बिल एक्ट इस प्रदेश में लाएंगे और छह महीने के अंदर जो रिक्त थी, मतलब जो, जो बची हुई थी उनको भरेंगे, नहीं भरी गई। 2019 तक इन्होंने कहा था कि हम सड़कों का के अंदर
सौ दिन में लोकायुक्त, सौ दिन में लोकायुक्त, सौ दिन में लोकायुक्त, लोकायुक्त का कह रहे हैं खंडूरी 2012 खंडूरी या जरूरी का नारा दिया आपने।
देखो भाई साहब, मैं विधानसभा की बात करूंगा, मेरी बात
खंडूरी जी नहीं नहीं, क्यों खंडूरी जी की बात क्यों नहीं करेंगे आप? खंडूरी या जरूरी? खंडूरी है कि नहीं जरूरी?
जरूरी बिल्कुल, खंडूरी जैसे हमारे देशभक्त होने चाहिए। मैं कहना चाह रहा, इन्होंने कहा कि लोकायुक्त की देखो वो बड़े स्तर की, ऊंचे स्तर की बात है, उसके बारे में मुझे जिसके बारे में ज्ञान नहीं, मैं उसके बारे में क्या बात कर सकता।
फिर लोकायुक्त क्यों भूल गए उनका आप? आपने लोकायुक्त क्यों नहीं लेकर आए? नहीं तो लोकायुक्त आपने अपने संकल्प पत्र विजन डॉक्यूमेंट, बच्चीदा ने विजन डॉक्यूमेंट बनाया, उन्होंने कहा कि सौ दिन में लोकायुक्त लेकर आएंगे, लोकायुक्त क्यों नहीं लेकर आए? जनता नहीं पूछेगी आपसे। आपने कहा जीरो टॉलरेंस की सरकार है, जीरो टॉलरेंस की सरकार, लेकिन लोकायुक्त नहीं आया। क्या ये सवाल नहीं खड़ा होता? और क्या ये जहन में लोगों के सवाल नहीं होगा कि आपने पांच साल जीरो टॉलरेंस की बात की, भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई लड़ने की बात की, लेकिन आप लोकायुक्त लेकर नहीं आए? आपकी क्या राय है?
जी बिल्कुल, वो लेके ही नहीं आए ये लोग कुछ भी, और काम कुछ नहीं हो रहे, ऐसे ही फाल ऐसे ही बस बड़ाई करते हैं ये, अपने अपने मुद्दे गिनवाते हैं, मुद्दे कुछ नहीं है वहाँ पे, काम कुछ नहीं हुआ, मुद्दे गिनवाते हैं बस खाली। अब बड़ी बड़ी बातें करते हैं और ग्राउंड पे कुछ भी काम नहीं है। देखो जनता बता रही है वो कोई काम नहीं हुआ।
लेकिन क्या दिल्ली में आपने लोकायुक्त मुद्दा बना दिया, लेकिन दिल्ली में है क्या लोकपाल?
देखो दिल्ली में लोकपाल आएगा और पहली बात तो दिल्ली पूर्ण पूर्ण बहुमत का राज्य तो है नहीं, केंद्र का दखल है, बिना केंद्र के तो वहाँ कुछ हो नहीं सकता, ये आपको मालूम होना चाहिए।
हर बार यही कह देते हैं कि भैया केंद्र का दखल है, केंद्र का दखल है, फिर सत्ता में आएंगे फिर आप कहेंगे कि हमारे पास केंद्र का दखल है। चौहान साहब, चौहान साहब, पब्लिक का एक मुद्दा है, आपने तीन विकास कार्यों का जिक्र किया था, आप दस का करिएगा, आप दस का करिएगा। ज्वालापुर में, ज्वालापुर में कितने अस्पताल विधायक जी लेकर आए, कितने, कितने अस्पताल बनवाए?
मेरी बात सुनो, अस्पताल की आपने तीन विधा बड़े कार्य किया था।
नहीं तो अस्पताल क्यों नहीं?
अरे एक बात सुनो,
क्या आपके यहाँ कोरोना काल में ऑक्सीजन से मौत हुई कि नहीं हुई लोगों की?
बात सुनो, अस्पताल तो मैं आपको ये बता रहा, एम्स जैसा अस्पताल हमारे उसमें आ गया, और, और पांच लाख रुपए का हर आदमी, ये मैडम भी, ये भी, ये भी पांच लाख रुपए का हेल्थ इंश्योरेंस, पा, पांच लाख रुपए हर आदमी फ्री इलाज करा रहा। कैसी बात करते हो स्वास्थ्य
अस्पताल कह रहे इतना स्वास्थ्य सेवाएं, एम्स खोल दिया, ज्वाला, ज्वालापुर में एम्स है।
ज्वालापुर विधानसभा में जो स्वास्थ्य केंद्र है भी, उनकी भी हालत, वहां भी डॉक्टर नहीं है। बनाने की बात तो बहुत दूर की बात गई, डॉक्टर भी अवेलेबल नहीं होते।
जानना चाह रहा हूं, हम ये सारे लोग बैठे हैं, कांग्रेस किस मुद्दे को लेकर यूं कह रही है हम सरकार बना लेंगे? कोई एक मुद्दा तो गिनवा दो कि हम सरकार बनाएंगे या सेंट्रल में या हर ये Uttarakhand में। एक मुद्दा तो इन पे नहीं, सारे मुद्दे तो हमने सोल्व कर दिए। 370 से लेकर राम मंदिर लेकर जितने बड़े बड़े,
अच्छा, तो पब्लिक यहाँ राम मंदिर और तीन सौ सत्तर पे भी वोट देगी।
वो मेरी बात तो सुनते रहो। और आस्था के जो नंबर दो बात सुनो आप, Uttarakhand में आप यहाँ पे बता रहे हैं लोकल में ज्वालापुर विधानसभा में बोंगला गांव में साढ़े तीन करोड़ रुपए की टंकी, दुहालकी में साढ़े नहीं सड़क नहीं, जल संस्थान साढ़े तीन तीन करोड़ रुपए के सेंट्रल से हमारे उसमें सबके श्यामा प्रसाद मुखर्जी थे, यहाँ आई हैं।
नहीं, सड़कों का हिसाब तो मैंने पूछ लिया, अस्पतालों की बात कर रहा हूं मैं।
पांच टंकियां हमारे क्षेत्र में लग गई हैं, जिसमें कम से कम पंद्रह करोड़ रुपए की लागत में बन रही।
अच्छा, तो आपने कहा ना एक मुद्दा पूछ लूं मैं इनसे, नत्थू राम जी कह रहे हैं एक मुद्दा बता दो आप, आप कह रहे हो कि आपको वोट मिलेगा।
जहां तक कांग्रेस पार्टी के मुद्दे का सवाल है, दस साल हुए कांग्रेस भारतीय जनता पार्टी को बने हुए। इस देश का जितना विकास कांग्रेस पार्टी ने किया, चाहे वो केंद्र का हो चाहे इस Uttarakhand के अंदर हो, चूंकि यहाँ पर हरीश रावत जी ने यहाँ पर तमाम, चाहे वो शिक्षा का मामला हो, यहाँ रोजगार का मामला हो, चूंकि कांग्रेस पार्टी के जब माने ये सिडकुल बना हुआ, अगर यहाँ पर देने का काम किया तो एनडी तिवारी जी ने देने का काम किया है, कोई फैक्ट्री लगाने का काम किया हो तो बता दो भारतीय जनता पार्टी।
पहले थ्री जी हुआ करती, थ्री जी क्या ये कह रहे हैं कि पहले खंडूरी जी, निशंक जी, कोश्यारी जी, अब हो गई सिक्स जी, त्रिवेंद्र जी, तीरथ जी और धामी जी। अब इस बात की क्या गारंटी कि ये सिक्स जी जो है, सिक्स जी सुन लीजिए, सुन लीजिए, धामी जी कंफर्म है, कंफर्म है।
कंफर्म, हाँ बिल्कुल। मैं आपको एक बात बताता हूँ, ये भारतीय जनता पार्टी की ही सर ऐसी पार्टी है जिसमें हम ये नहीं बता सकते कि अगला अध्यक्ष कौन होगा। आप
अच्छा, तो धामी जी कंफर्म, आप कह रहे हैं धामी जी कंफर्म है, तो फिर ये बता दीजिए तीरथ हटाए क्यों थे और त्रिवेंद्र हटाए क्यों थे, आपको मालूम है?
पहला मेरी पूरी बात सुनो भाई साहब, पूरी तो सुनो भाई। इनकी पार्टी में तो या तो सोनिया जी या राहुल जी, उसके अलावा कोई पिछले 20 साल से 50 साल से देख लो, हमारी पार्टी में ये नहीं बता सकते कि कौन अगला अध्यक्ष होगा। एक आम कार्यकर्ता भी हो सकता है जो काम करता धरातल पर।
अच्छा, सुबह सुबह ये कंफर्म हो सकता है कि कोई भी चेहरा हो सकता है, ये कह रहे हैं पता ही नहीं। आपके यहाँ तो ये भी नहीं पता कि हरीश रावत चेहरा है नहीं।
की बात कर रहा हूँ, Uttarakhand में हमारे पहले प्रीतम सिंह जी अध्यक्ष थे, अब गणेश गोदियाल जी अध्यक्ष हैं। एक ही चेहरा कहाँ से रह गया? केवल Uttarakhand की बात करना, देश की बात क्यों कर रहे हैं? देश की राजनीति देश पर छोड़ दो। Uttarakhand
पहाड़ की पीड़ा की बात करता हूं, आप पहाड़ की बात करते हैं, पहाड़ की पीड़ा की, बेरोजगारी की बात कोई नहीं कर रहा। बेरोजगारी की बात आप लोग क्यों नहीं करते? अगर Uttarakhand में बेरोजगारी क्या मुद्दा नहीं है? क्या गैरसैंण परिसंपत्तियों का विवाद क्या मुद्दा नहीं है? ये तमाम मुद्दे ऐसे हैं, इन मुद्दों पर क्यों नहीं आखिरकार चुनाव लड़ा जाता? क्यों आप सिर्फ और सिर्फ चुनाव में राष्ट्रवाद और हिंदू मुसलमान का जिक्र करते हैं? बोलिए, क्या नाम है?
अंकित कुमार मेरा नाम है, ज्वालापुर विधानसभा से मैं मैं रहता हूँ रवालकीपुर गाँव से। हरीश रावत जी ने इतना विकास किया, इतना विकास किया कि वो विधानसभा में 20 परसेंट बहुमत के साथ वहां बैठ ही नहीं पाए और दो जगह से लड़ने के बावजूद भी दोनों जगह से अपने बोरिया बिस्तरा बांध के सफा जनता ने विकास करते तो हरिद्वार ग्रामीण और दोनों जगह से लड़ते। पहले तो नंबर है मुख्यमंत्री, किसी पार्टी में हमारे मुख्यमंत्री धामी जी एक ही जगह से चुनाव लड़ेंगे, उन्हें विश्वास ही नहीं था विकास
ले, लेकिन लेकिन ये कांग्रेस ये भी तो कह रही है कि खंडूरी या जरूरी का नारा दिया, वो भी चुनाव हार गए थे कोटद्वार से।
कार्यों पे।
तो
अभी तो इनके पास चारा ही नहीं है मुख्यमंत्री का।
किसका? कांग्रेस का?
गोपाल जी ने खुद कहा हमारे पास भी कोई चारा नहीं है। हरीश रावत जी क्लियर, हाँ जी क्लियर नहीं किया।
कांग्रेस का? कांग्रेस का?
और वहां आप बात कराइए।
नत्थू जी से पूछवा दूं, नत्थू जी बता दीजिए, ये कह रहे हैं कि आज यहां से ऐलान कर दीजिए हरीश रावत ही हमारा चेहरा है, हरीश रावत मुख्यमंत्री।
अगर भारतीय जनता पार्टी चेहरे का ऐलान करेगी तो कांग्रेस पार्टी वो तो सत्ता में है, अगर उन्हें ऐलान करना चाहिए क्यों? अब उतना उनके पांच पांच मुख्यमंत्री क्यों बदले गए हैं? खंडूरी जी जब इतने बढ़िया मुख्यमंत्री तो फिर उन्हें क्या नाम जो उन्हें हार का सामना क्यों देखना पड़ा? आज हरीश रावत जी की बात कर रहे हैं, खंडूरी
सूर्या जी ये कह रहे हैं खंडूरी जी की बात क्यों करते?
देखिए, मैं एक बात बताना चाहता हूँ, इन जितने भी मेरे साथी यहाँ बैठे हुए हैं, इनको अगर इतना ही अपनी पार्टी पे या अपने नेता पे भरोसा होता ना, तो मुझे ये जवाब दे दें कि तीन मुख्यमंत्री क्यों बदले गए। और ये चार महीने पहले जो धामी जी को नया लाए मुख्यमंत्री।
नहीं, ये मुद्दा है कि नहीं चौहान साहब? मुद्दा है,
ये कोई मुद्दा ही नहीं है। ये तीन क्यों बदले गए, चार क्यों बदले गए, ये कोई मुद्दा नहीं है।
ये कोई मुद्दा नहीं है, ये कोई मुद्दा नहीं है, ये कोई मुद्दा नहीं है। क्या क्या वाकई ये मुद्दा नहीं
दे मैं बता रहा हूँ ये मुद्दा क्यों है? ये मुख्यमंत्री जो बदल रहे हैं, ये इनकी पेंशन बद रही है। क्यों बीजेपी को देख रहा है कि हमारे यहाँ भागने का समय आ गया है, बोरी बिस्तर लेगा तो इनकी पेंशन बद रही है।
है? ये, ये कह रहे पेंशन।
सवाल है चंदन भाई से, भगदड़ क्यों है भाजपा में? यशपाल आर्य जी आज छोड़ चुके, हरक सिंह का मामला चल रहा सोलह सत्रह में, भगदड़ क्यों है? उसका जवाब दो पहले तो।
हरक सिंह रावत
सोलह तारीख का इंतजार करो, सोलह तारीख का इंतजार करो, मोर राहुल गांधी की रैली होगी, आपको लेके जाएगा। भगदड़ क्यों है पूछो आप इनसे।
अच्छा भगदड़ है
भगदड़ क्यों है? यशपाल सब हर आदमी परेशान है।
सब पार।
भाई जी सवाल, रिशु भाई सवाल आप उनको आपसे उनसे रखा मैंने।
ओके ओके ओके, भगदड़ क्यों है, भगदड़ क्यों है? देखिए हरक सिंह रावत की गारंटी मांग रहे हैं। आप रुकिए एक सेकंड, एक कह रहे हैं कि हरक सिंह रावत की, हरक सिंह रावत, हरक सिंह रावत का इतिहास, हरक सिंह रावत का इतिहास तो खैर सब जानते हैं। एक विधानसभा से चुनाव लड़ा, अगली बार तो उससे लड़ते ही नहीं है, और आप हरक सिंह रावत की गारंटी चाह रहे हो, कह रहे भगदड़ क्यों आपके यहाँ?
एक सवाल क्या, भगदड़, भगदड़ तो उनमें मची हुई, उनके दो विधायक भाग का आगे, उनके प्रदेश अध्यक्ष नहीं संतुष्ट है थे वो पिछले वाले, क्या नाम था उनका, इनका नाम मुझे जानकारी नहीं है।
इतनी तोड़फोड़ क्यों करते हो, इतनी तोड़फोड़ क्यों करते हो?
पिछले क्यों थे पिछले प्रदेश अध्यक्ष कौन थे इनके कांग्रेस पार्टी के? प्रीतम सिंह पवार को ही समझा लो, ये दो विधायक, दो विधायक तो भाग के आगे।
प्रीतम नहीं, पवार, पवार साहब तो पवार साहब तो यूकेडी वाले।
अरे यू नहीं, जो इनके प्रदेश अध्यक्ष थे इनसे पहला प्रीतम सिंह, सॉरी प्रीतम, भगदड़ नहीं भाई साहब, भगदड़ नहीं, इतनी भगदड़ तो तुम्हारे मची हुई, हमारे हम तो स्थिर है बिल्कुल, कोई दिक्कत नहीं है।
ज्वालापुर पे, ज्वालापुर से शुरू किया, ज्वालापुर पे जी, ज्वालापुर
आप कह रहे हैं ना रास्तों की बात, हम छोटी ज्यादा दूर नहीं जाने के, बोंगले से ले लो आप रास्ता, बोंगले का रास्ता खराब है यहाँ तक।
बोंगले से
अरे आप कह रहे हैं कि सूर्य राठौर जी ने काम किया, क्योंकि मैं भी पूरी विधानसभा में घूमा, गढ़ी सिकोपुर ले लो, गढ़ी सिकोपुर का रास्ता इतना खराब हो कि आप जाओगे ना वहां गाड़ी भी नहीं निकाल सकते आप। और जाओगे आप कोटा मुरादनगर जाओगे, कोटा मुरादनगर का रास्ता देख लो आप, सदैवपुर से लेकर अलावलपुर तक का रास्ता देख लो, वो सारा खराब हो। ये विधायक जी कह, ये कह रहे कि विधायक जी ने काम किया, अगर विधायक जी ने काम किया सुभाषगढ़ तक की बात ले लो, अलीपुर का रास्ता ले लो, ये कह रहे कि अगर सुभाषगढ़ जाओगे तो गिलास नहीं खिंड सकता, कि एक का रास्ता ले लो। मैं पूरी विधानसभा में घुमा हूँ, इस जबलपुर विधानसभा में इसका बुरा हाल है, दस साल हो गए बीजेपी राज कर रही है इस पर और आज तक कुछ काम नहीं किया। रोजगार के मामले में ले लो या शिक्षा के मामले में ले लो, स्वास्थ्य के मामले में ले लो, दस साल में एक हॉस्पिटल बता दो बीजेपी ने बनाया हो यहाँ।
दस साल में एक, वो कह रहे एक हॉस्पिटल बता दो सिर्फ।
स्वास्थ्य के मामले में तो इन्होंने लाभ भी ले लिया होगा, पांच लाख रुपए वाले का लाभ भी ले लिया होगा।
नहीं नहीं, वो कह रहे हैं अस्पताल बताइए।
नहीं नहीं नहीं, बैठो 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 केंद्र, अरे बैठो तो सही आप, अरे एक मिनट यार, बैठो यार बैठो। उन्होंने कहा कोटा मुरादनगर का रास्ता, सुनो सुनो भाई साहब एक मिनट सुनो, धनोरी से लेकर कोटा मुरादनगर के रास्ते पिछले दो महीने से कार्य चल रहा, गलत फहमी में है।
नहीं, वो अस्पताल पूछ रहे हैं, वो अस्पताल
नहीं नहीं, अरे एक साथ कैसे बना देंगे एक साथ? बात सुनो,
आप ज्यादा दूर ना जाओ, बोंगले का रास्ता ले लो। बोंगले का रास्ता दस साल हो गए, दस साल में खराब हो रहा है बिल्कुल। बोंगले का रास्ता बता दो, सही आ गया।
जवाब लो, बैठो एक मिनट बैठो भाई। देखो ऐसा, ऐसा जवाब नहीं दिया जाने का। जवाब संतु, इन्होंने दो तीन बातें पूछी, उन उनका जवाब देंगे।
नहीं, अस्पताल पूछ रहे हैं, अस्पताल, अस्पताल बता दीजिए।
इन्होंने कहा बोंगले से लेकर, पहली बात तो दो साल पूरा देश कोरोना में कार्य नहीं हुए कुछ भी, ये गलत फहमी में दो साल तो कोरोना में पूरे देश में कार्य नहीं हुए। सुन तो लो, अरे यार सुनो सुनो सुनो। और अभी साढ़े पांच करोड़ का टेंडर प्रक्रिया पर लगा हुआ बोंगले से रुहाल की तक, वो सॉरी अलीपुर तक का रुहाल की गोते हुए। गढ़ी गढ़ी संगीपुर का भी आप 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 कहाँ हो भाई साहब, आप रह तो रहे, जानकारी नहीं है।
आप कह रहे कोरोना में, कोरोना में ही तो विधानसभा बन रही थी, कोरोना में विधानसभा बन रही थी। लेकिन सूर्य जी, ये जो तमाम मुद्दे हैं ज्वालापुर के, आप कह रहे हैं हम ये भी कर देंगे, ये सब कुछ मुफ्त है, सब कुछ मुफ्त है, सब कुछ मुफ्त है, मुफ्त मुफ्त मुफ्त। मेरे को सिर्फ इतना बताइए कि ज्वालापुर के लिए कुछ विजन है आपके पास? विजन है?
हमारे पास ज्वालापुर के लिए पूरा विजन है। हमारे पास बिजली का विजन है, हमारे पास सड़कों का विजन है, हमारे पास अच्छी शिक्षा का विजन है, हमारे पास रोजगार का विजन है। और
जैसे दिल्ली में अब तक चार सौ लोगों को रोजगार मिला पांच साल में।
इनकी ना थोड़ी सी मेमोरी कम है, ये जरा गूगल ज़्यादा ज़्यादा ही छानते हैं, गूगल पे ये गूगल के पे कुछ ज़्यादा ही काम करते हैं। नहीं तो दिल्ली में जाके देखे प्राइमरी स्कूल से लेके इंटर कॉलेज तक ऐसे बना दिए जो प्राइवेट स्कूल भी नहीं होंगे, प्राइवेट वाले भी प्राइवेट स्कूल छोड़ के गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ने के लिए आ रहे हैं।
नहीं, सब कुछ ये, ये भी कह रहे हैं सब कुछ मुफ्त देंगे, आपकी तरह कह रहे हैं मुफ्त देंगे, ये कहेंगे मुफ्त है।
भाई I am ये इस दे, इस देश
हमारी बात करना चाह रहे हैं कि हम इनको देख के मुफ्त देंगे, ये दे नहीं पाएंगे। जब घोटाला नहीं करेंगे कहाँ से देंगे? हम घोटाले पे चोट करेंगे, हम भ्रष्टाचार पे चोट करेंगे तो हम सब अपनी जनता को देंगे, हमें अपने लिए कुछ नहीं चाहिए।
सुनो ए सुनो तारे तो कुछ नहीं होने, आप बैठो, जवाब देंगे इनके भाई का जवाब देंगे बात का, प्रवीण सूर्या की। सुनो सुनो भाई, प्रवीण सूर्या की बात का जवाब एक बात भाई देखो, एक बात सुनो, अगर मुफ्त अगर मुफ्त देना तो अब दे दो, एक सुई भी देकर दिखा दो मुफ्त तो, अरे मुफ्त एक सुई भी दे,
आप मुझे बताइए ना, मुफ्त क्या तीन सौ यूनिट आपके मंत्रियों को, आपके मुख्यमंत्रियों को चार हजार यूनिट
पैसा दोगे, जनता का पैसा देंगे।
अच्छा, आप, आप भी तो मुफ्त।
जनता का पैसा है।
ओके ओके, बैठ, बैठ के आराम से चौहान साहब, प्रवीण जी आराम से, आराम से, प्लीज प्लीज प्लीज। मैं इस कार्यक्रम को यहीं खत्म करूंगा, लेकिन नत्थू जी, ओके ओके, मुफ्त मुफ्त
हमारा जो कांग्रेस पार्टी का मुद्दा, जिस समय यार रावत जी मुख्यमंत्री थे उन्होंने बत्तीस हजार के करीब रोजगार दिए थे। इन्होंने कितने रोजगार दिए जो आज सिडकुल है, सिडकुल भी बंद हो गई।
रोजगार की सूची तो खैर सबको जारी करनी चाहिए। प्लीज जल्दी से, वक्त इधर।
मैं, मैं अपने भाई चंदन सिंह को बताना चाहता हूँ, दिल्ली में हमारी जो दोबारा सरकार है आम आदमी पार्टी की, स्कूल देख लो, मेडिकल सर्विस देख लो, फ्लाईओवर देख लो, आप जाकर तो देखो, आप जाकर तो, आप जाकर तो देखो। दूसरी बात, दूसरी बात है सत्तर में, अरे सुनो, अगर दिल्ली में केजरीवाल जी का काम न किया होता ना तो सत्तर में तो सड़सठ सीटें ना होती।
देखिए देखिए देखिए,
और दूसरी एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट शांत, एक दूसरी चंदन भाई जी के मैं एक मिनट, एक चंदन भाई जी कह रहे थे कि सरकार तो भाजपा की बन चुकी है। मैं चंदन भाई जी की जानकारी ठीक कर दूं, ये चंदन भाई जी तय नहीं करेंगे, जनता तय करेगी सरकार किसकी बनेगी। ये अधिकार जनता का है।
बिल्कुल जनता का अधिकार है, जनता जनार्दन है, जनता जनार्दन है। ये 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 देख, ये एक मैं सिर्फ ये कह रहा हूं, हम आपके बीच में आए आपके मुद्दे उठाने के लिए। आ, मेरे मेरे को वक्त इजाजत नहीं दे रहा, मैंने आपका सवाल लिया।
प्लीज भाई जी, चंदन भाई एक मिनट सर, आपसे एक सवाल है मेरा, मेरे दोस्त, आप ये जो हमारे विधायक है सुरेश राठौर जी, इनका विरोध भाजपा वाले क्यों कर रहे हैं? देवेंद्र प्रधान कर रहे हैं, देवेंद्र प्रधान कर रहे हैं।
सुनो भाई, देखो अल्लाह ना तारो बात सुनो, सुनो बात। देवेंद्र प्रधान उनका विरोध नहीं कर रहा, वो अपने टिकट की दावेदारी कर रहा। विरोध तो आप लोग कर रहे।
चलिए, मैंने देखिए, हमारी News World India की एक मुहिम है कि हम लोग आपकी विधानसभा में जाएं, आप लोगों के मुद्दे उठाएं, आप लोगों की आवाज बनकर इस मंच के माध्यम से पहुंचे। ओके, अब अब देखिए, अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। देखिए, मन की कड़वाहट, देखिए देखिए मैम, हम लोग कार्यक्रम हम लोग कार्यक्रम कैसे खत्म करते हैं, हम लोग हम लोग कार्यक्रम कैसे खत्म करते हैं? एक सेकंड, लोकतंत्र है ना, लोकतंत्र है ना। मैं मैं कह रहा हूं मन की खटास खत्म करिए। मैं अभी अभी कैसे, मैं बताता हूं कैसे, मैं बताता हूं कैसे, सिर्फ एक सेकंड। इस कार्यक्रम को हम यही खत्म कर रहे हैं, इस कार्यक्रम को हम यही खत्म कर रहे हैं, लेकिन एक नारे के साथ, भारत माता की, भारत माता की, वंदे वंदे। अगली बार होगी एक नई विधानसभा सीट पर मुलाकात। मुझे दीजिए इजाजत, किस्सा कुर्सी का जारी है। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय Uttarakhand.